कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu classes first rank को और करें अपने C G Vyapam C G P S C का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि सीजी व्यापम टॉपर आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और सीजी व्यापम टॉप करने वाले योगेंद्र सर सीजीपीएससी और सीजी व्यापम के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
वंश के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, क्योंकि जो मॉडर्न हिस्ट्री चालू होता है वो मराठा से चालू होता है, ठीक है। तो मराठे का भी थोड़ा बहुत अपने को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो मराठे को पढ़ने के लिए पहले थोड़ा बहुत कलचुरी को पढ़ना पड़ेगा अपने को। तो अभी ऐसे ही ओवरव्यू दे देता हूँ, बाद में कलचुरी पढ़ोगे तो अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। अब ये इसमें लिखा है अप्रत्यक्ष मराठा शासन, ठीक है। अप्रत्यक्ष के बाद क्या आएगा? प्रत्यक्ष आएगा। प्रत्यक्ष के बाद सुबा शासन आएगा, सुबा के बाद ब्रिटिश अधीन मराठा शासन आएगा, फिर पुनः मराठा शासन आएगा, फिर प्रत्यक्ष मराठा शासन आएगा। हाँ, प्रत्यक्ष ब्रिटिश शासन, ठीक है। इतना देख रहे हो? तेज होगा तो बता देना, ठीक है, लेकिन वैसे मैं स्लो हूँ। तो अप्रत्यक्ष मराठा शासन, अब यहाँ से अपन देखते हैं अप्रत्यक्ष मराठा शासन मतलब मराठा लोग का शासन चल रहा था लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्ट रूप से, मतलब शासन कोई और कर रहा था लेकिन कंट्रोल कौन कर रहा था? मराठा कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। जैसे अभी आपका जीवन चल रहा है लेकिन कंट्रोल करने वाला कोई दूसरा है ना, तो ये क्या हो गया? अप्रत्यक्ष हो गया। अब कमाने खाने लग जाओगे, शादी ब्याह कर लोगे तो क्या हो जाएगा? थोड़ा प्रत्यक्ष हो जाएगा, है ना। उसके बाद फिर से आपके माँ बाप का कंट्रोल हो जाएगा तो पुनः मराठा शासन हो गया समझो, ठीक है। तो ये वैसी टाइप का है। तो अप्रत्यक्ष मराठा शासन बता रहा हूँ। अब जो कलचुरी वंश था, ठीक है, जो कलचुरी वंश था, कलचुरी वंश का दो शाखा था, ठीक है, दो ब्रांच था। इतना जानते हो ना? नहीं जानते? कलचुरी वंश का दो शाखा था। कितना शाखा था? दो शाखा था। एक क्या था? रतनपुर, और एक था रायपुर, ठीक है। एक था रतनपुर और एक था रायपुर, ठीक है। तो ये दोनों शाखा में बाद में किसका शासन हो जाता है? मराठाओं का, ठीक है। मतलब इन लोग हार वार जाते होंगे, ठीक है। इतना है समझ में। अब रतनपुर में एक राजा रहता है, ठीक है, उस राजा का नाम रहता है तखत सिंह। इसका नाम सुने हो? ठीक है, जो पढ़ा होगा वो सुना होगा, जो नहीं पढ़ा होगा उसको भी समझ आ जाएगा। तो अभी इतना याद रखना, कलचुरी वंश का कितना शाखा था? दो शाखा था, एक रतनपुर था, एक रायपुर था। जो मेन वाला रहता है वो रतनपुर रहता है, ठीक है। अब रतनपुर में एक राजा रहता है जिसका नाम क्या है? तखत सिंह नाम रहता है, ठीक है। तखत सिंह का एक भाई रहता है सिरदार सिंह, ठीक है। इसका भी एक भाई रहता है जिसका नाम है रघुनाथ सिंह। इतना समझ गए? एक तखत सिंह रहता है, तखत सिंह का भाई सिरदार सिंह और सिरदार सिंह का भाई रघुनाथ सिंह रहता है, ठीक है। अब तखत सिंह राजा रहता है, ठीक है। अब तखत सिंह के बाद राजा कौन बनेगा? उसका बेटा बनेगा ना भाई, ठीक ना, अपने भाई थोड़ी बना। तो तखत सिंह का उसका बेटा रहता है राज सिंह, ठीक है। तखत सिंह का बेटा कौन रहता है? राज सिंह रहता है। अब ये तखत सिंह क्या रहता है, इसका बच्चा नहीं होते रहता, ठीक है। तो इसका बच्चा नहीं होते रहता, पहले जमाने में किसी का बच्चा नहीं हो रहा है तो क्या करते थे उन लोग? गोद लेते थे, लेकिन ये गोद नहीं लिया, ये क्या क्या किया, नियोग प्रथा करवाया, ठीक है। नियोग प्रथा मतलब पहले के जमाने में क्या होता था, ऐसा जड़ी बूटी दिया बाबा तथास्तु बोला, बच्चा हो गया, ऐसा टाइप का था। कोई ऐसा प्रथा करवाना चाहता है तो करवा लेना, ठीक है। तो राज सिंह कैसे पैदा हुआ है? नियोग प्रथा से पैदा हुआ, पैदा हुआ है, ठीक है। क्या नहीं है, इतना जरूरत नहीं है। तो राज सिंह कैसे पैदा हुआ है? नियोग प्रथा से पैदा हुआ है इसको, ठीक है। तो राज सिंह रहता है, ये कैसा पैदा हुआ है? नियोग प्रथा से। अब नियोग में पता पैदा करने वाला एक ब्राह्मण था इसको, तो असली बाप इसका ब्राह्मण है, ठीक है। उस ब्राह्मण का नाम रहता है बड़गैया, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं? बड़गैया ब्राह्मण द्वारा नियोग प्रथा से पैदा हुआ है कौन? राज सिंह पैदा हुआ है, ठीक है। अब तखत सिंह के बाद राजा कौन बनता है? राज सिंह बनता है। अब राज सिंह के बाद कौन बनता है? राज सिंह का बेटा, जिसका नाम रहता है विश्वनाथ सिंह।
ठीक है, जिसका नाम क्या रहता है? विश्वनाथ सिंह। लेकिन इसको अपने बाप के ऊपर विश्वास नहीं रहता, तो ये क्या करता है, थोड़ा छानबीन करता है। छानबीन करने के बाद इसको पता चलता है कि मैं एक नियोग द्वारा पैदा हुआ व्यक्ति का बेटा हूं, ऐसा करके ये बोलता है। ठीक है, बैठ गए, समझ रहे हो ना? तो विश्वनाथ सिंह को अपने बाप के ऊपर विश्वास नहीं रहता, तो ये थोड़ा छानबीन करता है, जिसको पता चलता है, क्या पता चलता है कि उसका बाप नियोग द्वारा पैदा हुआ है और उससे मैं पैदा हुआ हूँ, तो मतलब मैं कलचुरी वंश का खून नहीं हूँ, ऐसा सोचता है ये। ठीक है, कलचुरी वंश का खून नहीं हूँ सोचता है, तो क्या करेगा, ये आत्महत्या कर लेता है। ठीक है, तो ये मर जाता है। आ रहा है समझ में? अब तखत सिंह के बाद तो राज सिंह राजा बनता, राज के बाद विश्वनाथ बनता, तो विश्वनाथ नहीं बन पाता है ना, अब वो तो कल्टी हो गया। ठीक है, अब राज सिंह के साथ में ना एक आदमी रहता है जिसका नाम रहता है मोहन सिंह। ठीक है, इसके साथ में एक आदमी रहता है, इसी का मतलब थोड़ा खास दोस्त समझ लो, क्लोज फ्रेंड समझ लो, फ्रेंड नहीं था लेकिन उसका थोड़ा करीबी था। ठीक है, जिसका नाम रहता है मोहन सिंह। अब ये आदमी जो रहता है वो मोहन सिंह से थोड़ा इंप्रेस रहता है। ठीक है, इंप्रेस रहता है, तो ये बोला रहता है कि जैसे ही मैं मर वर जाऊंगा ना, उसके बाद राजा तेरे को ही बनाऊंगा, तू टेंशन मत ले। ठीक है, तो राज सिंह के बाद ये किसको बनाना चाहता था राजा? मोहन सिंह को। अब अब वो दिन भी जल्दी आ जाता है जब मोहन सिंह को राजा बनने रहता है, तो ये क्या होगा, राज सिंह निपट जाएगा, ठीक है, मर जाएगा। तो जैसे ही ये मर, मरता है तो अब राजा इसको बनना था, ये भी एकदम खुश रहता है कि जैसे ही ये मरा राजा मैं बनूंगा। ठीक है, तो मोहन सिंह जो रहता है जब ये मरता है तब ये शिकार पे गया रहता है। ठीक है, किसका शिकार मत पूछना, वो नहीं आएगा। तो राज सिंह जब मरता है तो ये मोहन सिंह कहाँ गया रहता है? शिकार पे। अब ये इन लोग का कुछ प्रथा व्रथा रहता है कि जब मरेंगे तो कि जिसको मुकुट पहना दिए वही राजा बन जाएगा करके। ठीक है, तो ये जब मरता है तो ये तो रहता नहीं है, तो मुकुट किसको पहना देता है? अपने चाचा को, जिसका नाम रहता है सिरदार सिंह। ठीक है, अब राजा कौन बन गया? सिरदार सिंह। अब ये जो गया था जंगल में मंगल करने, वो वापस आया, वापस आके देखता है यार ये तो थोड़ा तख्ता पलट हो गया, सिरदार सिंह राजा बन गया है। तो इसके साथ ये क्या करता है, लड़ाई झगड़ा करता है, युद्ध करना चालू कर देता है। युद्ध करता है तो ये हार जाता है। ये थोड़ा एकदम थोड़ा बलवान टाइप का रहता है तो इसको एकदम कुट-कुट ले कूट देता है, तो मोहन सिंह हार जाता है। ठीक है, अब मोहन सिंह हार जाता है। अब ये सिरदार सिंह राजा रहता है, राजा बन के अपना राजपाट चलाता है। राजपाट चलाने के बाद सिरदार सिंह के बाद राजा कौन बनता है? इसका तो कोई बेटा बेटा नहीं था, तो कौन राजा बनता है? रघुनाथ सिंह।
इतना समझ आया? रघुनाथ सिंह राजा बन गया। अब ये मोहन सिंह हारा है तो थोड़ा इसका बोलते नहीं जी कलबला गया है, तो वैसा हो गया था इसका। क्या हो गया? ठीक है, तो ये जो मोहन सिंह है अब ये कहाँ जाता है? मोहन सिंह जाता है मराठों के पास। ठीक है, मराठों के पास जाता है। अब मराठों का भी ना कुछ कुछ कहीं जगह देखोगे पेशवा लिखा रहेगा, कहीं जगह लिखे रहोगे होलकर लिखा रहेगा, और कहीं पर क्या लिखा रहता है, भोसला लिखा रहता है। तो इसको भी समझ लेना, ये इंडियन में काम आएगा अपने को। तो जो पूना वाले रहते हैं, पूना के जो मराठा रहते हैं उसको क्या बोलते हैं अपन? पेशवा। तो पिछले वाले को लिखना था क्या आपको? नहीं लिखना है ना, चलो ठीक है। और एक रहता है इंदौर में, इंदौर वाले मराठा को अपन क्या बोलते हैं? होलकर बोलते हैं। और, और ये नागपुर वाले को अपन भोसला बोल देते हैं। तो अपने को मतलब किससे? नागपुर वाले से है। ठीक है, दुनियादारी से मतलब नहीं है। तो नागपुर वाले से अपने को मतलब है, और नागपुर वाले को अपन क्या बोलते हैं? भोसला बोलते हैं। ठीक है, समझ गए? तो ये पास है पूना, पास है पेशवा करके तो याद हो ही जाएगा। और नागपुर भोसला, कभी कभी गाली दे देते अपन, नाक पे दम कर दिया, समझ गए ना? कोई बोलेगा नहीं लेकिन समझ जाओ, ठीक है। और इंदौर वाले का होलकर तो याद रहेगा, इंदौर वाले का, ठीक है। अब मोहन सिंह किसके पास जाता है? नागपुर वाले के पास। नागपुर वाले में कौन है? भोसला, ठीक है। अब ये भोसला वंश का एक राजा रहता है जिसका नाम रहता है रघुजी प्रथम, ठीक है। प्रथम है तो उसके बाद में दूसरा और तीसरा भी आएगा, ठीक है। तो रघुजी प्रथम रहता है। अब ये रघुजी प्रथम के पास कौन जाता है? मोहन सिंह, ठीक है। अब मोहन सिंह जाके उसको थोड़ा भड़काता है कि जाओ वहां जाओ, थोड़ा आपको क्या बोलते हैं पैसा वैसा देगा, ऐसा वैसा करके भड़काता है उसको। अब मोहन सिंह को तो थोड़ा रहता है ना कि वहां जाके हमला करवा दूं, हमला करवाने के बाद वहां खुद राजा बन जाऊं, ऐसा करके। तो ये रघुजी प्रथम अब एकदम चूतिया टाइप का तो आदमी नहीं है, राजा भी है तो ठीक है। तो इसको जाना रहता है बंगाल में आक्रमण करने, ठीक है। बंगाल वाले से इसका थोड़ा उन्नीस बीस चलते रहता है, तो बंगाल में इसको आक्रमण करने जाना रहता है। खुद नहीं जाता आक्रमण करने, इसका एक सेनापति रहता है, इसका एक सेनापति रहता है, और वो सेनापति का नाम क्या रहता है? भास्कर पंत।
तो कहीं भी जाता है भास्कर पंत को भेज देता है। लड़ाई करने जाना है भास्कर पंत, पैसा लेने जाना है भास्कर पंत, शादी करने जाना है, ऐसा नहीं होता, वहां खुद जाएगा। ठीक है, पिक्चर दिखाने जाना है भास्कर पंत। तो ये भास्कर पंत जाने वाला रहता है कहाँ? बंगाल। ठीक है, आक्रमण करने, वहां का एक राजा रहता है अलीवर्दी खान, उसके ऊपर। ठीक है, लेकिन बीच में क्या पड़ता है अपना, ये रतनपुर आ जाता है। ठीक है, बीच में क्या पड़ता है? रतनपुर पड़ता है। अब ये सोचता है कि यार अब जैसे कि ये भड़काया रहता है रघुजी प्रथम, तो वो उसको चिट्ठी लिख के भेजता है रघुजी प्रथम, किसको? रघुनाथ सिंह को। वहां कौन राजा बन के बैठा है? रघुनाथ सिंह। उसको चिट्ठी लिखता है कि मेरा सेना आ रहा है, तू कम से कम राशन पानी का तो इंतजाम कर दे। ठीक है, तो वो उसका कोई जवाब नहीं देता, इग्नोर कर देता है। ठीक है, जैसे आप लोग का मैसेज इग्नोर होता है वैसे ही इग्नोर कर देता है। कौन? रघुजी प्रथम। तो अब रघुजी प्र-, रघुजी प्रथम बोलता है, रघुनाथ इग्नोर कर देता है। तो रघुजी प्रथम को आता है गुस्सा, भास्कर पंत को बोलता है बंगाल बाद में जाना, पहले उसको, उसको निपटा। ठीक है, तो ये कहाँ जाएगा? रतनपुर जाएगा हमला करने। ठीक है, अब रतनपुर जाके किसके ऊपर अटैक कर देता है? रघुनाथ सिंह को। ठीक है, अब कभी-कभी पूछ लेता है कि किले में घुसा तो कौन सा दरवाजा तोड़ा, तो एक सेमर करके दरवाजा रहता है, सेमर दरवाजा, ठीक है, उसको तोड़ के किले के अंदर घुसता है। ठीक है, कभी पूछा तो, लेकिन नहीं पूछेगा। तो भास्कर पंत अटैक करता है किसके ऊपर? रघुनाथ सिंह के ऊपर, और पूछता है कि राशन क्यों नहीं दिया। ठीक है, तो अटैक करता है, लेकिन रघुनाथ सिंह फिर क्या करेगा? लड़ाई झगड़ा करेगा, लेकिन वो नहीं करता, सरेंडर कर देता है, हाथ अपने ऐसे खड़े कर लेता है। ठीक है, लेकिन रघुनाथ सिंह सरेंडर नहीं करता। जैसी किले में घुसता है तो इसकी दो बीवी रहती है, ठीक है, एक नहीं रहती, दो रखा था। तो एक का नाम रहता है पदम कुंवर और एक का नाम रहता है लक्ष्मण कुंवर। क्या हो गया? आपको भी रखना है। तो रघुनाथ सिंह की कितनी बीवी रहती है? दो रहती है, पदम कुंवर और लक्ष्मण कुंवर। ठीक है, तो ये दोनों बीवी रहती है, वो क्या करती है? अपने पति को बचाने के लिए सफेद झंडा दिखा देती है। सफेद झंडा मतलब सरेंडर कर दिया है। ठीक है, तो रघुनाथ सिंह बिना लड़े बिना कुछ किए सरेंडर कर देता है। किसके सामने? भास्कर पंत के सामने। तो भास्कर पंत उसको राजा के पास से नहीं हटाता, उसको राजा बना के ही रखा रहता है। लेकिन अभी शासन किसका है? अब मराठा अप्रत्य-, अप्रत्यक्ष रूप से अपने अंडर ले लिया। ठीक है, राजा ये बने रहता है, लेकिन ये अपना प्रतिनिधि छोड़ के जाता है। इसको तो बंगाल जाना रहता है ना, यहाँ तो लगे हाथ चलो ये भी है तो ये इसको भी ले लेते हैं ऐसा बोल के, तो ये अपना प्रतिनिधि छोड़ के जाता है। और उस प्रतिनिधि का नाम रहता है कल्याणगिरी गोसाई।
ठीक है, कल्याणगिरी गोसाई, ठीक है, आ रहा है समझ में, दिख रहा है ना सबको इतना? हाँ अब दिख रहा है? तो कहानी थोड़ा समझे। रघुजी प्रथम का एक सेनापति रहता है भास्कर पंत, भास्कर पंत को भेजा रहता है जाके बंगाल में आक्रमण कर, लेकिन रास्ते में क्या आ जाता है, आपका रतनपुर आ जाता है। तो बोलता है कि पहले यहाँ जा, यहाँ का किस्सा निपटा करके, ठीक है, क्योंकि ये क्या किया रहता है, राशन नहीं दिया रहता। अब ये जब ये भास्कर पंत इसके ऊपर अटैक करने आता है रघुनाथ सिंह के ऊपर, तो ये कुछ विद्रोह नहीं करता। इसकी बीवी लोग क्या करते हैं, सरेंडर कर देते हैं सफेद झंडा दिखा के, ठीक है। अब ये रघुनाथ सिंह क्या बोलते, रिप्लाई क्यों नहीं करता, अटैक क्यों नहीं करता उसके साथ, क्यों नहीं करता? क्योंकि अपने उसका बेटा मर जा रहता है, जवान बेटा मर जा रहता है, तो शोक में डूबा रहता है, ठीक है, इसीलिए उसका कुछ भी उसके अगेंस्ट में खड़ा नहीं होता। उसके बाद ये इसके ऊपर अटैक करता है तो अपना प्रतिनिधि छोड़ देता है, उसका नाम क्या है, कल्याणगिरी गोसाई। क्यों छोड़ता है? क्योंकि अब भाई मराठों के अंडर में है कौन, रघुनाथ सिंह। तो ये कल्याणगिरी गोसाई थोड़ा देख रेख करेगा कि सही से काम कर रहा है कि नहीं, हमारे अनुसार काम कर रहा है कि नहीं, ऐसा बोल के। तो इतना समझ गए। अब भास्कर पंत कहाँ चले गया, बंगाल चले गया। बंगाल में लड़ाई झगड़ा करता है, लड़ाई झगड़ा को सॉर्ट आउट सॉर्ट आउट करने के बाद जब वो वापस आते रहता है तो बंगाल का जो राजा रहता है उसको मार देता है भास्कर पंत। तो भास्कर पंत का किस्सा वहीं खत्म, बंगाल जाता है लेकिन वापस घर को नहीं आता है, ठीक है, समझ गए ना कहानी। अब भास्कर पंत तो रास्ते में मर गया। अब रघुनाथ सिंह को पता चलता है कि यार वो भास्कर भास्कर पंत गया था ना, वो मर गया है। तो रघुनाथ सिंह थोड़ा अब एक्टिव हो जाता है, कितने दिन तक अपने बेटे के शोक में डूबा रहेगा, तो थोड़ा एक्टिव हो जाता है। एक्टिव होने के बाद जो कल्याणगिरी गोसाई रहता है उसको पकड़ के जेल में डाल देता है, ठीक है। अब ये बात किसको पता चलता है, भोसला वाले को पता चलता है। भोसला का राजा कौन, रघुजी प्रथम को पता चलता है। तो रघुजी प्रथम को पता चलता है तो वो गुस्सा होता है, ठीक है। अब गुस्सा होता है तो फिर जाता है रतनपुर। रतनपुर जाके मराठा वो जो रहता है रघुनाथ सिंह को हटा देता है, और जो मोहन सिंह रहता है उसको वहां का प्रबंधक बनाता है, राजा नहीं बनाता, कहीं पर राजा भी लिखा है लेकिन उसको अपना प्रबंधक बना देता है, ठीक है। अब वहां राज कौन करेगा, मोहन सिंह। तो आ, समझ आ गया मोहन सिंह कौन है क्या है, ठीक है। और ऐसे ही करके वो किसको भी हथिया लेता है, रायपुर वाले कलचुरी वंश को भी हथिया लेता है। कौन, रघुजी प्रथम। तो पूरा दोनों दोनों वंश किसके अंडर हो गया, अब मराठों के अंदर हो गया। अब अपने को रघुजी प्रथम के बारे में थोड़ा देखना है, ठीक है। अब ये रघुजी प्रथम भी थोड़ा रंगीन मिजाज आदमी था। इसकी एक नहीं दो नहीं कितनी बीवी थी, बारह बीवी थी भाई।
तो इसकी बारह बीवी थी, तीन तो अभी के लोगों का हो जाता है, ठीक है, ठीक है, बारह बीवी रहती इसकी, तो इसमें दो बीवी इसकी मेन है, ठीक है, उसमें भी रहता है ना, कैटेगराइज कर देते हैं, तू मेन वाली रहेगी, बाकी टाइम पास। क्या बढ़िया है। तो एक बीवी का नाम रहता है सोलह बाई और एक का नाम रहता है बाला बाई, सोलह बाला, सोलह बाला, ठीक है। रहती है बारह बीवी, तो इसके बच्चे कितने होने चाहिए? कम से कम चालीस पचास, चौबीस, हम दो हमारे दो। लेकिन ये क्या आपके जैसे स्ट्रांग नहीं रहता, तो इसकी दो ही बीवी से बच्चे रहते हैं, ठीक है, बारह बीवी से बच्चे नहीं रहते। इसके कितने बीवी से रहते हैं? दो बीवी से रहते हैं। तो एक का नाम रहता है सोलह, एक का नाम रहता है बाला, ठीक है। इसीलिए दोनों भी, दो बीवी को पढ़ना है, बारह को नहीं पढ़ना है। तो जो सुन रहे हैं सुनो, रघु जी प्रथम है, उसकी दो बीवी है, सोलह बाई और बाला बाई, सोलह बाला, सोलह बाला, ठीक है। अब जैसे वो भाई बोल रहा था कि दो दो होना चाहिए बच्चे, तो इसके दो बच्चे थे। तो एक का नाम रहता है मुधो जी, मुधो जी, और एक है बिंबा जी। इसका नाम सुने हो बिंबा जी का? क्योंकि इसको छत्तीसगढ़ का राज मिलता है, ठीक है, समझ गए। तो शोला बाई के दो बेटे मुधो जी और बिंबा जी, ये बड़ी पत्नी, ये छोटी मोटी पत्नी, क्योंकि छोटी भी थी और थोड़ी हेल्दी भी थी तो छोटी मोटी। उसके बाद इसके भी दो बच्चे रहते हैं, ये क्या है सबको किसी के साथ गलत नहीं करता। तो एक का नाम रहता है जानको जी और एक का नाम रहता है साबा जी, ठीक है। तो रघु जी प्रथम, जिसकी दो बीवी सोलह बाला, सोलह के दो बच्चे, बाला के दो बच्चे, सोलह के मुधो जी बिम्मा जी और बाला के जानको जी और साबा जी, ठीक है। इतना समझ आया?
अब जो रघुजी प्रथम रहता है वो ये सोचता है कि यार मेरे मरने से पहले मैं अपने जो राज को ना बांट देता हूँ, मेरे जो चार बच्चे हैं चारों में अपने राजपाट को क्या करता हूँ, बांट देता हूँ, नहीं तो मेरे मरने के बाद इन लोग लफड़ा करेंगे, ठीक है। तो जो मुधोजी रहता है उसको कहाँ का जगह देता है, चांदा का, ठीक है। चांदा एक जगह का नाम है, ठीक है। उसका वो हिस्सा किसके में आता है, मुधोजी के में। बिंबा जी के में छत्तीसगढ़ आता है, तो बिंबा जी के बारे में अपने को मुख्य रूप से पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद जानको जी, जानको जी को देता है नागपुर का, और साबा जी को देता है बरार का। तो अपने को ये तो याद रहेगा ना, बिंबा जी छत्तीसगढ़ का है बोल के। उसके बाद मुधो जी, चांद, मुंह धो के आए हो तभी चांद जैसा चेहरा दिख रहा है ना, तो ऐसा याद रख लेना, ठीक है। उसके बाद जानकू जी कहाँ का है, नागपुर का। किसी की जान होगी तो वो नाक में दम करती है तो जान नागपुर, ऐसा याद रख लेना। और साबा का बरार, ठीक है, याद रहेगा अपने को, ठीक है ना, याद हो जाएगा। रघुजी प्रथम जिसकी दो बीवी सोलह बाला, सोलह के दो बच्चे, मुधोजी बिंबा जी, और बाला के दो बच्चे, क्या नाम है, जानको जी और साबा जी। मुधोजी को कौन सा क्षेत्र दिया गया, चांदा का। बिंबा जी को छत्तीसगढ़ का, जानको जी को नागपुर का, और साबा जी को बरार का। इतना अपन समझ गए, ठीक है। अब जो रघुजी प्रथम है वो कहाँ का शासक था, नागपुर का। तो नागपुर एक टाइप बहुत बड़ा जगह था ना, राज्य टाइप का था, ठीक है। तो जो मेन ब्रांच है वो किसको मिल गया, बेटे में, जानको जी को। तो बाकी लोग झगड़ा करेंगे ना कि भैया उसको मेन ब्रांच दे दिया, अपने एक छोटा मोटा दे दिया बोल के। तो ये दोनों भाई किसके साथ लड़ाई करते, ये दोनों भाई के साथ। ये दोनों भाई एक साथ हो जाते हैं, हम सगे सगे और ये सगे सगे, ठीक है। तो दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा हो जाता है। अब लड़ाई झगड़ा होता है, कौन जीतता है, ये जीतता है, इन लोग हार जाते हैं, ठीक है। अब ये बड़ा रहता है ना मुधो जी, तो जो बड़ा है उसको नागपुर का मिलना चाहिए, लेकिन इसको नहीं मिलता, मिल जाता है इसको। इसी कारण ये लोग झगड़ा करते हैं, ठीक है। और झगड़ा में हार जाते हैं तो ये चुपचाप चले जाते हैं अपना कहाँ, चांदा, कि मैं चांदा का राजपाट संभालूंगा। अब ये चुपचाप यहाँ चले गया चांदा, तो ये चुपचाप कहाँ जाएगा, लेकिन ये चुपचाप छत्तीसगढ़ नहीं जाता, ये भी चुपचाप कहाँ चले जाता है, चांदा, ठीक है। बोलता है कि अपने बड़े भाई बोलते रहता है, मैं आपको राजपाट दिला के रहूंगा, कि टेंशन मत लो आप, भले मैं छत्तीसगढ़ का छोड़ दूंगा, ऐसा करके, ठीक है, इतना समझे। लेकिन बाद में ये भी थक हार के फिर छत्तीसगढ़ ही आ जाता है। समझ गए भाई इतना कहानी?
तो देखो अप्रत्यक्ष मराठा शासन, ठीक है, अप्रत्यक्ष कैसे? अब जैसे पहला इसमें क्या है, रतनपुर का देखते हैं अपन, उतना कहानी समझ आ गया ना, अभी चालू हो रहा है जो आज चालू करना है। एक रतनपुर शाखा है और एक रायपुर शाखा है। तो अप्रत्यक्ष मतलब रघुनाथ सिंह अब राजा बन गया, राजा था, है कि नहीं? उसके बाद मराठों ने आक्रमण कर दिया, तो भी इसको मैं बोला था कि ये राजा बना हुआ है। तो अब जब ये राजा है तो स्वतंत्र नहीं है। क्यों स्वतंत्र नहीं है? क्योंकि अब मराठों ने मराठों मराठों के अंदर काम कर रहा है ना। अब मराठों के बाद रघुनाथ के बाद कौन बना? मोहन सिंह बना, ठीक है। तो ये दोनों समझ आ गया, रघुनाथ के बाद मोहन बना। वैसे ही रायपुर का भी होता है। रायपुर में पहले कौन रहता है? राजा। जैसे इधर रघुनाथ रहता है वैसे अमर सिंह रहता है, ठीक है। अमर सिंह से भी इन लोग हथियार लेते हैं, आ रहा है समझ में? फिर जब अमर सिंह मरता है तो उसके बाद उसका बेटा, बेटे को बना देते हैं अप्रत्यक्ष, जिसका नाम रहता है शिवराज सिंह, ठीक है। कलचुरी पढ़ोगे तो ये सब फिर से आएगा। इतना याद हुआ? देख लो एक बार। तो अप्रत्यक्ष मराठा शासन में कौन कौन है? एक रायपुर शाखा, एक रतनपुर शाखा। रतनपुर का कौन कौन था? रघुनाथ और मोहन। और इधर का कौन है? अमर सिंह और शिव, ठीक है। उसके बाद अब प्रत्यक्ष मराठा शासन, ठीक है। अब डायरेक्ट मराठे लोग आके राज करेंगे, ठीक है। और इनकी राजधानी क्या रहती है? रतनपुर। तो भाई पहला कौन था राजा? बिंबाजी भोसले था, जिसको छत्तीसगढ़ का राज मिला था ना, तो पहला राजा तो वही होगा। बिंबाजी के बाद यहाँ चिमना जी लिखा है, <coughs> लेकिन चिमना जी के पहले एक और आती है, इसकी बीवी रहती है, जिसका नाम है आनंदी बाई। वो भी थोड़े दिन के लिए राज करती है। लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो, नहीं तो छोड़ो, ठीक है। बिंबाजी भोसले रहता है राजा। उसके बाद जब मर मुरा जाता है तो थोड़े दिन के लिए इसकी बीवी भी राज करती है, जिसका नाम है आनंदी बाई। आनंदी के बाई के बाद कौन आता है? चिमना जी। चिमना जी कौन रहता है? इसका भतीजा रहता है बिंबा जी का, ठीक है। बिंबा जी का भतीजा रहता है कौन? चिमना जी। चिमना जी के बाद वेंकोजी भोसले आता है, ये भी भतीजा रहता है। उसके बाद पुरसा जी या परसो जी भी रहता है इसका नाम, ठीक है। उसके बाद ये बनता है, उसके बाद अप्पा जी भोसले बनता है, ठीक है। ये बाद में आएगा तो आपको याद हो जाएगा, अभी याद नहीं हो रहा है तो बाद में कहानी टाइप आएगा तो याद हो जाएगा, ठीक है। पहला कौन है? बिंबा जी करके ये याद रखना आप।
प्रत्यक्ष मराठा शासन कब चलता है? सत्रह से लेकर सत्रह तक। उसके बाद सूबा शासन आ जाता है। सूबा शासन का मतलब क्या होता है? सूबेदार, ठीक है। तो जो मराठा लोग हैं वो डायरेक्ट शासन नहीं कर रहे छत्तीसगढ़ में आके, ठीक है। जो मेन राजा बैठा है वो नागपुर में ही बैठा हुआ है, ठीक है, नागपुर में बैठा हुआ है और अपने अंडर किसी आदमी को भेज दे रहा है कि तू जाके शासन कर, जो भी पैसा वैसा कलेक्ट करेगा बाद में मेरे को दे देना, ऐसा करके। तो उसी क्या बोल देते? सूबा शासन, ठीक है, जो सूबेदार द्वारा चलाया जाता है। उसके बाद सूबेदार का काम खत्म होता है तो ब्रिटिश लोग के अंडर में शासन होता है मराठा का। अब जैसे क्या बोला था, कलचुरी अंडर में काम कर रहा था किसके? मराठा का। अब मराठा किसके अंडर में काम कर रहा है? अंग्रेजों के अंदर, ठीक है। उसके बाद अंग्रेज लोग हट जाते हैं, फिर से मराठा शासन चालू हो जाता है। तो क्या लिखा है? पुनः मराठा शासन, ठीक है। फिर पूरा मराठा शासन हटता, हटता है, फिर अंग्रेज लोग फिर आ जाते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं अपन? ब्रिटिश शासन। समझ गए? ये सिर्फ रीड करने के लिए था, याद करने के लिए नहीं था, लेकिन दो चार दिन बाद याद कर लेना। नहीं दिख रहा, छोड़ो। उसके बाद अब क्या चालू होगा? प्रत्यक्ष मराठा शासन चालू होगा। अप्रत्यक्ष का तो पूरा कहानी बता दिया आपको, ठीक है। तो प्रत्यक्ष मराठा शासन चालू होता है तो नागपुर का वही वही जो बताया, नागपुर का शासन किसके साथ रहता है? भोसला वंश, जिसका राजा कौन रहता है? रघुजी प्रथम। अब वो मर जाता है, ठीक है। उसके मरने के बाद क्या होता है, जो बिंबाजी भोसला रहता है उसको छत्तीसगढ़ का राजा मिल जाता है, जैसा इसमें लिखा है, ठीक है। अब बिंबाजी भोसले, अब अगर, अगर आपको क्वेश्चन पूछेगा कि मराठाओं का सबसे पहला राजा कौन था जो प्रत्यक्ष मराठा शासन, तो बिंबाजी भोसले नाम लोगे, ठीक है। तो प्रत्यक्ष मराठा शासन, राजधानी क्या थी इसकी? रतनपुर को बनाया था, और बहुत सारा मंदिर वंदिर भी बनाता है, जैसे एक राम टेकरी मंदिर है, कहाँ पर है? रतनपुर में। गए हो रतनपुर तो वहां देखना एक राम टेकरी मंदिर होगा, जिसमें क्या बोलते हैं अपना, ऊपर चढ़ के देखते हैं, बढ़िया है, ठीक है भाई, डिस्क्रिप्शन दे दिया, जिसको जाना है देख लेना। तो यहाँ पर क्या है, इस मंदिर में राम लक्ष्मण और कौन है उनके भाई, शत्रुघ्न, भरत, ये सबका मूर्ति है, ठीक है। और उसी के सामने में, उसी के सामने में बिंबा जी का भी मूर्ति है, जो ऐसे प्रणाम करते हुए खड़ा है, ठीक है। तो ये राम टेकरी मंदिर कौन बनाया? यही बनाया है। कौन? बिंबा जी बनाया। और वहां पर किसका है मूर्ति? राम के सारे भाइयों का मूर्ति है, ठीक है। और वो मूर्ति के सामने में ये अपना मूर्ति लगा दिया है, कौन? बिंबा जी, ठीक है। उसके बाद एक नर्मदा माई मंदिर भी है जो कि अमरकंटक में है, उसके बाद राजीव लोचन मंदिर, अब ये बिंबाजी नहीं बनवाया, ये कौन बनाया था? बिलासतुंग बनवाया था, ठीक है। वो कौन से वंश का राजा है? नल नाग वंश का राजा है बिलासतुंग। वो बनाया था राजीव लोचन मंदिर। कहां पर है ये? राजीव में, राजीव लोचन मंदिर राजीव में। तो ये क्या किया था, राजीव लोचन मंदिर का जो भी खर्चा होगा उसके लिए गांव दान दे दिया था। कौन? बिंबाजी। बिंबाजी गांव दान दे दिया। उस गांव से जो भी पैसा वसूलेगा उसको किसमें खर्चा करना है आपको? राजीव लोचन मंदिर में करना है, ठीक है। उसके बाद दूधाधारी मठ का जीर्णोद्धार भी करवाया, जिसको बनवाया कौन था? बलभद्र दास, ठीक है। ये भी पहले एक वंश आएगा उसमें ये नाम आएगा, तब समझ जाओगे, ठीक है। उसके बाद बहुत सारा प्रशासनिक सुधार भी किया, ठीक है। दो जमींदारी बनाया, राजनांदगांव व खुज्जी नामक जमींदारी स्टार्ट किया। अब जब मराठा लोग जो जब रहते हैं तो वहां पर जो जमीन है, जो भूमि है ना, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, एक खालसा भूमि और एक जमींदारी भूमि, ठीक है। मराठा काल में क्या होता है, भूमि को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? खालसा और एक जमींदारी। अब ये खालसा का मतलब क्या होता है, जहां पर मराठों का ना डायरेक्ट कंट्रोल होता है, ठीक है। मराठे ही उस जमीन में टैक्स लगाएंगे और वो उसी जमीन से टैक्स वसूलेंगे। कौन? मराठे। तो उस जमीन को क्या बोलते हैं? खालसा। जहां पर मराठों का क्या कंट्रोल है? डायरेक्ट कंट्रोल है, ठीक है। डायरेक्ट कंट्रोल है तो वो भूमि क्या कहलाएगा? खालसा। और जहां पर इनका इनडायरेक्ट कंट्रोल है तो वो क्या कहलाएगा? जमींदारी, ठीक है। इनडायरेक्ट का मतलब क्या है, जिस जमीन में टैक्स तो मराठा लगाते थे लेकिन मराठा वसूल नहीं करते थे। वसूल कौन करता था? जमींदार वसूल करता था। जमींदार वसूल करने के बाद किसको देता था? मराठों को देता था, ठीक है। फास्ट हो जा रहा है क्या? ठीक है, इतना समझ गए। दो टाइप का भूमि रहता है, तो ये अपना दो ठो और चालू कर देता है, राजनांदगांव व खुज्जी, ठीक है। उसके बाद दो बड़ा बड़ा जगह रहता है, रायपुर व रतनपुर, ठीक है, दो ब्रांच रहता है ना। तो ये क्या कर देता है, उसको संभालने के लिए उसका एकीकरण कर देता है। अलग अलग रहेगा तो संभालने में कंजट होगा बोल के एकीकरण कर दिया। उसके बाद रतनपुर में न्यायालय की भी स्थापना करता है, कोई मर्डर उर्डर कर दिया तो थोड़ा सलटाने के लिए। उसके बाद परगना पद्धति का सूत्रधार, ये बाद में आएगा। उसके बाद एक आदमी रहता है मोहम्मद खान तरान। अब इसको, अब ये सैनिक में बहुत अच्छा काम करता है तो इसको पांच जगह दान में दे देते हैं, ठीक है। याद रहेगा ये, देखो एक बार रीड कर लो, हो जाए रीड तो बताना।
हो गया? तो प्रशासनिक सुधार में समझ गए क्या क्या सुधार करता है बिंबाजी। राजनांदगांव और खुज्जी नाम का जमींदारी बनवाता है, रतनपुर और रायपुर को एक कर देता है उसको चलाने के लिए, ठीक है। उसके बाद न्यायालय की भी स्थापना करता है और मोहम्मद खान नाम का एक आदमी रहता है जिसको पाँच जगह दान में दे देता है। उसके बाद एक आदमी रहता है इसी का, इसी के मतलब सेना में रहता है जिसका नाम रहता है नीलूपंत। इसके नेतृत्व में दलपत देव के शासन में आक्रमण, ठीक है, जो कि असफल रहता है। अब ये दलपत देव कौन रहता है? ये काकतीय वंश का राजा रहता है, ठीक है, काकतीय वंश का राजा रहता है। जब काकती पढ़ोगे तब पता चलेगा दलपत कौन रहता है, ठीक है, काकती वंश बस्तर साइड का, ठीक है। तो नीलूपंत क्या करता है, ये दलपत देव के ऊपर आक्रमण करता है। अब ये नीलूपंत कौन है? मराठा ही है, ठीक है, सेना वेनापति रहता है ये भी। उसके बाद दरियादेव, ये दलपत का ही बेटा रहता है, ठीक है, दलपत का ही बेटा रहता है जो संधि कर लेता है। कौन सी संधि? कोटपाड़ की संधि, ठीक है। काकती पढ़ोगे तो ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे समझ आ जाएगा। उसके बाद पहली बार बस्तर छत्तीसगढ़ का अंग बनता है, किसके टाइम में? बिंबाजी के टाइम में, ठीक है। इसकी तीन बीवी रहती है, ठीक है, बाप भी रखा था तो ये भी रखेगा, ये बोलेगा मैं पीछे क्यों हटूं। इसकी तीन बीवी में राम रहता है, उमाबाई, रमाबाई और आनंदीबाई, ठीक है। अब ये तीन बीवी रहती है तो जब ये मर जाता है, कौन? बिंबाजी भोसला जब मर जाता है तो उसके साथ सती हो जाती है, कौन? उमाबाई। सती हो जाती मतलब उसी के चीते में ये भी बैठ जाती है कि आप ही अकेले अकेले जल रहे हो, अच्छा नहीं लग रहा है, तो ये उमाबाई भी बैठ के ये भी जल जाती है, ठीक है। अब वो सीट एक ही बीवी के लिए था, दूसरी बीवी अब क्या करेगी? नाराज होके जंगल चले जाती है कि मेरे को नहीं लेके गया, उसको लेके चले गया, ऐसा बोल के। तो ये जंगल चले जाती, कहीं पर लिखा है जंगल गई, कहीं पर लिखा है मायके गई, कहीं पर लिखा है कहीं भी गई, ऐसा करके। ये मरती नहीं ना कहीं जाती नहीं है। आनंदीबाई होशियार रहती है, पति मर गया अब मैं राज करूंगी, ऐसा टाइप का थोड़ा दिमाग रहता है। और ये सबसे छोटी बीवी रहती है, हाइट में नहीं एज में छोटी रहती है, ठीक है। और उसके बाद बिंबाजी कब मर जाता है? सत्रह सौ सत्यासी में। तो देखना जो प्रत्यक्ष मराठा शासन है वो भी लिखा होगा, संतावन से लेके अंठावन से लेके सत्यासी तक। तो बिंबा जी अपना क्या करता है? प्रत्यक्ष मराठा शासन करता है। उसके बाद आनंदीबाई आती है, लेकिन वो अप्रत्यक्ष रूप से रहती है। ठीक है? तो क्या है सत्रह सौ सत्यासी के पश्चात सत्ता किसके हाथ में रहता है? आनंदीबाई के हाथ में रहता है। क्लियर है इतना? इतना समझ गए? अब कहानी बताऊंगा तो ये सब पॉइंट क्लियर हो जाएगा। ठीक है? ये देखो वही लिखा है, बिंबा जी का मूर्ति निर्माण हुआ है राम टेकरी मंदिर में, हाथ जोड़े हुए। ठीक है? <coughs> उमाबाई का है। अब जब उमा जाई उमाबाई मरती है, सती हो जाती है, तो इसके नाम से सती चौरा बना देते हैं, वो भी रतनपुर में है। ठीक है? सती चौरा बनता है इसके नाम पे, जो कि रतनपुर में है। उस टाइम के जो प्रमुख अधिकारी रहते हैं उनका नाम क्या था? घोड़ो महादेव, कृष्णा भट्ट, कृष्णा जी मोहितो, नीलू पंडित, पांडुरंग और रामचंद्र बख्शी। मोहितो है ना, मोजिटो नहीं है। तो घोड़ो महादेव क्या रहता है? राज का प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी। प्रमुख इसलिए रहता है क्योंकि नाम में ही घोड़ा है, घोड़ा ही प्रमुख रहता था। ठीक है? कृष्णा भट्ट राज पंडित रहता है, कृष्णा मोहितो राजस्व विभाग। तो इसमें याद रखने वाला जो मेन चीज है वो ये और ये है। हालांकि सब याद रख लेना, लेकिन ये दोनों मेन है। नीलू पंडित कौन था? सेनापति था, जो किसके ऊपर आक्रमण कर देता है? दलपत देव के ऊपर। और दलपत देव कहाँ का राजा रहता है? काकती वंश का। ठीक है? अब काकती वंश आएगा तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है? तो ये मत सोचना कि वो नाम चलेगा याद नहीं हुआ, ऐसा बोल के मेरे को दोष मत देना, इसलिए पहले इसमें कवर कर लेता हूँ। तो नीलू पंडित हो गया। अब एक पांडुरंग था, ये सेनापति सैन्य विभाग का था, सर सेनापति बोल दे रहे हैं इसको, पांडु था बोल के सर। रामचंद्र बख्शी, ये क्या था? किले का प्रमुख था। किले में पक्षी वक्षी आके बैठते ना, तो ये बख्शी, तो ऐसा याद रख लेना इसको। ठीक है? पास तो नहीं हो रहा है ना? ठीक है। उसके बाद जब बिंबाजी भोसला रहता है, वो उसका जमींदारों लोग के साथ कैसे संबंध रहता है? अब ऐसा माना जाता है कि जब बिंबाजी था तो उस टाइम टोटल बावन जमींदारी थी। <clears throat> बावन जमींदारी के बावन जमींदार। ठीक है? जमींदारी और खालसा का मतलब तो बता दिया। तो बिंबाजी के टाइम में यह माना जाता है कि बावन जमींदारियां थी। पूरा बावन का बावन, पूरा बावन का बावन आपको नहीं पढ़ना है, कुछ थोड़ा बहुत पढ़ना है। ठीक है? तो एक था कांकेर जमींदारी, तो कांकेर को याद रखना, पांच छह तो रहेगा लेकिन तीन चार तो बहुत इंपॉर्टेंट है जो याद रखना ही है। एक कांकेर जमींदारी है जिसका राजा था धीरज सिंह।
ठीक है, अब ये कांकेर जमींदारी, अब मैं क्या बताया था जमींदारी क्षेत्र का मतलब कि जो जमींदार है वो टैक्स वसूलेंगे और किसको देंगे? राजा को देंगे, मतलब बिंबाजी भोसले को देंगे। तो ये राजा धीरज सिंह क्या करेगा? टैक्स वसूलेगा और बिंबाजी को देगा, लेकिन कांकेर वाला नहीं देता। कांकेर वाले, कांकेर वाला उस पैसे के बदले उसको क्या देता है? जब भी युद्ध होता है तो 500 घुड़सवारों का मदद करता है, वो अपना 500 घुड़सवार दे देता है, ए ले लेके चले जा। ठीक है, आ रहा है समझ में? तो आपको क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि कौन से जमी, कौन सा जमींदार या जमींदारी घुड़सवार सैनिक देता था, पैसे नहीं देता था, तो कौन होगा? वो कांकेर होगा। समझ जाओगे इतना? उसके बाद एक चांग बखार है, चांग बखार पर आक्रमण करके ये टकोली नहीं देते रहता ना, चांग बखार टकोली देने में आनाकानी करते रहता। अब टकोली क्या है? वार्षिक कर। वार्षिक कर क्या है? हाँ, अब जमींदार लोग पैसा देते थे किसको? टैक्स वसूल के किसको पैसा देते थे? राजा को। तो जो पैसा देते थे उसी का नाम रख दिया था टकोली। ठीक है, उसी क्या बोल देते थे? टकोली। ठीक है, तो ये चांग बखार टकोली नहीं देते रहता है तो उसका दिमाग खराब होता है किसका? बिंबा जी का। आक्रमण करता है और बोलता है टकोली दे। ठीक है, उसके बाद बस्तर केवल लगा, लगान वसूल करते थे, आंतरिक मामलों में राजा स्वतंत्र थे। अब ये बस्तर से हम सिर्फ लगान वसूल कर रहे हैं, बाकी जो राजा अपने आप से स्वतंत्र है काम करने के लिए। ठीक है, लड़ाई झगड़ा होता है तो स्वतंत्र कर लेते हैं अपन। उसके बाद सरगुजा, सरगुजा में यहीं का एक आदमी रहता है अपने मराठा का, जिसका नाम रहता है महिपत राव काशी। उसके नेतृत्व में यह हमला करता है। महिपत राव के काशी अपने टोली के साथ जाता है, सरगुजा में हमला कर देता है। हमला करने के बाद वहां से भी पैसा लेना चालू कर देता है। ठीक है, उसके बाद एक है खैरागढ़, एक है कोरबा, एक है चांपा, एक है पंडरिया और एक है धमधा। ठीक है, अब इसमें याद रखना है जो मेन, सब याद नहीं कर पाओगे तो जो मेन याद रखना है वो कांकेर को याद रखना ही, क्योंकि ये पैसा नहीं देते थे, ये घोड़े देते थे। ठीक है, घुड़सवार देते थे, समझ गए। उसके बाद, उसके बाद ये जो खैरागढ़ है, खैरागढ़ जो जमींदारी था सबसे ज्यादा टकोली देता था ये। ठीक है, खैरागढ़ क्या कर देता था? सबसे ज्यादा टकोली। ठीक है, सबसे ज्यादा टकोली देता था। तो खैरागढ़ के बारे में ये याद रखना कि खैरागढ़ सबसे ज्यादा टकोली देता था। ओके, समझ जाओगे ना ये। उसके बाद ये धमधा के बारे में ये याद रखना, अब यहाँ का जो जमींदार रहता है ना वो भी मना कर देता है किसको? बिंबाजी भोसले को, कि मैं तेरे को टकोली नहीं देगा, ऐसा करके। तो बिंबाजी भोसले को अब क्या आएगा? गुस्सा आएगा। गुस्सा आएगा तो वो जाता है, टकोली नहीं दे रहा है तो चल मैं खुद लेने जाता हूँ बोल के धमधा चले जाता है। कौन? बिंबाजी। तो ये अपना जो है किला विला एकदम बंद करके अंदर बैठा रहता है, किसके साथ?
अपनी वाइफ के साथ बैठेगा ना भाई, और किसके साथ बैठेगा? आप लोग किस तरफ नहीं है वो साइड। तो ये क्या है, अपनी वाइफ के साथ बैठा रहता है, किले विले को एकदम बंद कर दे रहता है, जैसे इसको पता चलता है बिंबा जी आ रहा है बोल के। और किले का दरवाजा उस टाइम ऐसा रहता था कि खोलना मुश्किल रहता था, तो कोई उसी का, ये धमधा के जमींदार का ही कोई विश्वास, उसी उसी के साथ कोई विश्वासघात कर देता, उसी का एक आदमी बिंबा जी को बता देता है कि ये वाला जो दरवाजा है थोड़ा कमजोर है, इसको तोड़ के अंदर चले जा। तो बिंबा जी उसको तोड़ के अंदर चले जाता है, अंदर जाता है। अब इसको पता चल जाता है कि यार मेरे साथ तो विश्वासघात हो गया है। तो ये क्या करता है, अपनी बीवी को लेके जाता है, इसके किले में एक स्विमिंग पूल रहता है, उसमें दोनों डूब जाते हैं, जल समाधि ले लेता है, मतलब समझ गए। तो अब ऐसा पूछेगा कौन सा जमींदार जल समाधि लिया अपनी वाइफ के साथ, तो कौन है? धमधा। याद रहेगा? तो खैरागढ़ और धमधा याद रहेगा। एक और जमींदारी रहता है जिसको लिख लेना, जिसका नाम रहता है नरा जमींदारी, ठीक है। तो एक और जमींदारी जिसका नाम क्या है, नरा जमींदारी। अब ये जो नरा जमींदारी है ये क्या करता है, जैसे मैं बोला खैरागढ़ सबसे ज्यादा टकोली देता है, तो सबसे कम कौन देता है? नरा देता है, सबसे कम। कितना कम? पचास रुपया, ठीक है, याद रहेगा। तो अपन कितना जमींदारी पड़े अभी? टोटल आठ दस हो गया है। सब भूल जाओ चलेगा, लेकिन ये जो तीन चार तो बताऊं उसको नहीं भूलना। खैरागढ़ सबसे ज्यादा टकोली देता है, ठीक है। नरा सबसे कम टकोली देता है, आ रहा समझ में? कितना देता है? पचास रुपए देता है। कांकेर टकोली देता ही नहीं है, घोड़े दे देता है, ठीक है। उसके बाद धमधा जल समाधि ले लिया। अब ये नरा जमींदारी में ही बिंबाजी भोसले जाके मरता है, होगा छत्तीसगढ़ का ही क्या जल समाधि होगा, क्या पता, होना चाहिए, ठीक है। अब अपन जाके देखे नहीं है, देखेंगे तो पता चलेगा जल समाधि लेना है कि नहीं।
तो इतना हो गया, तो आज के लिए इतना ही करें, क्या और करना है? नहीं, कौन मरा क्यों? अब गया, अब उसका प्राकृतिक रूप से मृत्यु हो गया, मरने नहीं गया था वो, गया तो किसी कारणवश मर गया। ठीक है, तो इतना एक बार देख के आना। धन्यवाद।